रविवार की सुबह के 10 बजे हैं और अब शुरू होने जा रहा है देश का सबसे बड़ा मुकदमा Aap Ki Adalat. Aap Ki Adalat में आज हम जनता की तरफ से मुकदमा चलाएंगे केंद्रीय खेल मंत्री Sunil Dutt पर। Aap Ki Adalat में आज जनता के जज होंगे सीनियर जर्नलिस्ट वाई सी हलन और जनता की ओर से इल्जाम लगाएंगे Rajat Sharma.
नमस्कार, Aap Ki Adalat में आपका स्वागत है। Aap Ki Adalat में हम ऐसे लोगों को पेश करते हैं जो ऊंची कुर्सियों पर बैठे होते हैं, जिनके हाथ में ताकत होती है, जो बड़े-बड़े फैसले लेते हैं। लेकिन कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो भोले भाले होते हैं, जिन्हें जनता प्यार करती है, दुलार करती है, और कभी-कभी जनता ऐसे लोगों पर भी इल्ज़ाम लगाना चाहती है, उनसे सवाल पूछना चाहती है। पेश है आज का मुकदमा एक ऐसी ही शख्सियत पर।
केंद्रीय खेल और युवा मामलों के मंत्री Sunil Dutt Aap Ki Adalat में हाजिर हों।
जी बैठिए आप प्लीज। Aap Ki Adalat में आज का मुकदमा शुरू हो उससे पहले आज के जज वाई सी हालन की इजाजत चाहेंगे आज की कार्रवाई शुरू करने के लिए।
अदालत की कार्रवाई शुरू की जाए।
इससे पहले कि इल्ज़ामात और सवालात का सफ़र शुरू करें, एक नज़र डालते हैं Sunil Dutt के पॉलिटिकल और फिल्मी करियर पर।
Sunil Dutt उन गिने चुने लोगों में से हैं जो फिल्मों में हीरो रहे और असली जिंदगी में भी हीरो बने। 1947 में देश के बंटवारे के समय पाकिस्तान से भारत आए Sunil Dutt ने मुंबई में पढ़ा। Aap Ki Adalat में Sunil Dutt पर आरोप है कि राजनीति के चक्कर में इन्होंने फिल्में छोड़ दी।
दत्त साहब, इस इल्ज़ाम पर एलेबोरेट करूं इससे पहले थोड़ा सा फ्लैशबैक में जाना चाहता हूं।
जी।
पार्टीशन के वक्त बलराज दत्त नाम का एक लड़का मुंबई आया था जय हिंद कॉलेज में, और पहली नौकरी उसने की बस डिपो में।
वो ज़माना तो इंसान भूल नहीं सकता ना। मैं सुबह कॉलेज जाता था, दस बजे के बाद मैं चला जाता लाइब्रेरी में, क्योंकि जगह नहीं थी कोई पढ़ने के लिए, तो एशियाटिक लाइब्रेरी में जाके मैं पढ़ता था। और दो बजे से मेरी ड्यूटी होती थी, दो बजे से रात को साढ़े दस ग्यारह बजे तक बस डिपो में। वो जो बसेस आती थी डिपो में, तो किसी वो घंटी टूटी हुई है उसका रिकॉर्ड रखना, डीजल कितना गया है उसके अंदर उसका रिकॉर्ड रखना, मड गार्ड टूट गया है ड्राइवर बोलते थे उसका रिकॉर्ड रखना। लिए सौ रुपया, सौ रुपया महीना।
तनख्वाह कितनी मिलती थी आपको? बस डिपो की नौकरी करते करते रेडियो के अनाउंसर कैसे बन गए?
मुझे वो शौक़ था कोई प्लेज वगैरह लिखने का और कॉलेज में ड्रामे वामे करने का। तो एक डांस बैले था जिसकी कमेंट्री मेरे प्रोफेसर ने कहा, कहा था कि देने के लिए। तो वहाँ पे कुछ एडवर्टाइजिंग कंपनी के कुछ बॉसेस आए हुए थे, तो उन्होंने मेरी आवाज़ सुनी उसमें कमेंट्री देते हुए, तो उनको मेरी आवाज़ अच्छी लगी। तो उस ज़माने में वो कुछ प्रोग्राम बना रहे थे टू इन फिल्म फिल्मी सितारों की इंटरव्यू। मैंने काफ़ी लोगों का इंटरव्यू किया, बड़े बड़े स्टार्स का, दिलीप साहब का, देवानंद का, और उस ज़माने में सुरैया जी का इंटरव्यू किया, बहुत से स्टार्स का इंटरव्यू किया। और एक दिन और फिर मैंने एक और प्रोग्राम शुरू किया, फिल्मी ख़बरें। तो मेरा ख्याल है कि जैसे आप पाइनियर हैं इसमें Aap Ki Adalat के, तो फिल्मी ख़बरों का पाइनियर मैं हूँ, क्योंकि मैंने आइडिया दिया एडवर्टाइजिंग कंपनी को कि फिल्मी ख़बरें जो हैं बड़ी अच्छी रहेंगी लोगों को, उनको बताना चाहिए कि स्टूडियो की एटमॉस्फेयर क्या है, लाइट कहाँ से आती है, और वो डायरेक्टर क्या आर्डर करता है जब कैमरा चलता है, और उसके बाद डायलॉग क्या हो रहे हैं।
अच्छा। ये बताइए कि जो बलराज दत्त है ये Sunil Dutt कब बन गया?
दिलीप कुमार साहब की एक फ़िल्म बन रही थी और रमेश सहगल जी जिन्होंने बहुत बड़ी फ़िल्म बनाई थी एक ज़माने में, शहीद, जिसका गाना उस ज़माने में बहुत पॉपुलर था। मेरा ख्याल है यहाँ जो बुज़ुर्ग लोग बैठे हुए हैं उनको याद होगा कि वतन की राह पे वतन के नौजवान शहीद हो, तो वो गाना बड़ा पॉपुलर था। तो मैं उस ज़माने में दिलीप साहब का इंटरव्यू कर रहा था। तो मैं जब स्टूडियो गया तो मुझे सहगल साहब कहते हैं, अरे तू खुद हीरो क्यों नहीं बन जाता, ये क्यों ऐसा भागता रहता है इंटरव्यू करने के लिए। तो मैंने कहा जी अगर आप मुझे हीरो बनाएंगे तो मैं बन जाऊंगा, मैं छोटा मोटा रोल नहीं करना चाहता। तो उन्होंने कहा ठीक है तुम्हारा टेस्ट लेते हैं। तो उन्होंने मेरा टेस्ट लिया। तो टेस्ट लिया तो उन्होंने मुझे दिलीप साहब के कपड़े दे दिए, पैंट दे दी, पहन लो, कोट दे दिया। तो दिलीप साहब से मैं थोड़ा लंबा हूँ, तो मेरे वहाँ घुटनों तक पैंट आ रही है <laughs> और जब स्लीव्स हैं यहाँ तक आ रही हैं। और जब मैं आया, जैसे आपने मुझे बुलाया, तो मुझे ऐसे यहाँ आके डायलॉग बोलना था, तो डायलॉग तो मुझे याद थे, मगर मुझे ऐसा लगा कि मैं कहीं किसी गार में घुस गया हूँ, चारों तरफ डार्कनेस है, और मैं डायलॉग जल्दी जल्दी बोल के निकल गया, चला गया। तो that was 1955, और उस वक्त से गाड़ी चल रही है आहिस्ता आहिस्ता।
आस्था नहीं काफ़ी तेज़ चली आपकी गाड़ी तो।
<laughs>
लेकिन असली गाड़ी ने रफ्तार पकड़ी मदर इंडिया से, वो रोल कैसे मिला था आपको?
जी हाँ, वो रोल का भी बड़ा अजीब किस्सा है कि उससे पहले मेरी एक दो पिक्चरें काफ़ी हिट आ चुकी थी। ये एक ही रास्ता बी आर चोपड़ा साहब की, मैंने उसमें काम किया था। मैं मैं था, अशोक कुमार जी थे और, और मीना कुमारी। तो वो पिक्चर सिल्वर जुबली थी, एक ही रास्ता। और साधना मैं कर रहा था चोपड़ा साहब की, वो भी सिल्वर जुबली थी। तो मेरी उसकी शूटिंग चल रही थी। तो एक दिन मैसेज आया, मेरा मुकरी मेरा बड़ा अच्छा दोस्त था, जो कॉमेडियन मुकरी, जी हाँ।
कॉमेडियन मुकरी,
तो मुझे कहता है यार तो तुम्हें याद कर रहे हैं महबूब साहब। तो मैंने कहा यार उन्होंने तो हीरो चुन लिया है अपना ये रोल, इस रोल के लिए। तो कहते हैं नहीं नहीं तुम मिलना उनको। तो मैं गया महबूब साहब को मिलने। तो मुझे कहते हैं तुम्हें वो रोल देते हैं हम रामू का, जो बड़ा भाई है। तो मैंने कहा महबूब साहब बहुत बड़े फिल्म मेकर थे, बड़े बहुत बड़े डायरेक्टर सारे। तो मैंने कहा महबूब साहब आप मुझे एक्स्ट्रा का रोल भी देंगे क्योंकि आपका इतना बड़ा नाम है, तो आप जो भी रोल देंगे मैं करूँगा। तो बड़े खुश हुए। तो एक दिन वो बैठे बैठे मुझे देख रहे हैं, तो मैंने कहा पता नहीं क्यों देख रहे हैं मुझे। कहते हैं यार मैं सोच रहा हूँ कि तुम्हें बिरजू का रोल दूँ। तो मैंने कहा कि तो बिरजू का रोल ही एक इम्पॉर्टेंट रोल था उसमें। तो तो मैंने कहा जैसे आपकी मर्ज़ी। कहते हैं मगर तेरे बाल थोड़े बड़े हैं तो तू लगेगा नहीं, गांव का नहीं लगेगा। तो मैं भागा हुआ गया। तो मेरा एक <laughs> बार्बर था हजाम, वो मेरे बाल मुफ्त काट देता था, शेव वेव कर देता था तुम्हारे। तो तो मैंने उसको टैक्सी में बिठाया, मैं कहा तू चल मेरे साथ। तो मैं उसको ले आया अपने स्टूडियो में महबूब साहब के। तो वो नमाज़ पढ़ रहे थे। नमाज़ पढ़ के जब उठे तो मैंने कहा महबूब साहब मैं हजाम को ले आया हूँ, बाल जैसे भी काटने हैं बताइए मैं कटवाता हूँ। तो मैंने कहा अच्छा ठीक है। तो मैंने बाल बाल काटे और कहते हैं तेरा मेकअप ज़रा थोड़ा डार्क होना चाहिए, तू के गाँव में गाँव का है, खेतों में काम करने वाला, धूप में काम करने वाला, तू बड़ा फेयर लगता है। तो मैं ऊपर गया मेकअप रूम में, तो हमने कहा जितनी काली चीज़ें हैं इकट्ठी करो, हमने लपेट के अपने मुंह में लगा के आ गया। तो जब आदमी का काला चेहरा होता है तो आंखें बड़ी बड़ी लगती हैं। तो मुझे देख के यूँ देखते हैं, कहते हैं यार तू वाकई लग रहा है बिरजू, <laughs> मैं तुम्हें बिरजू का रोल दे दूँ। <laughs> तो ऐसे आपको बिरजू का रोल मिल गया जी। तो
उसके बाद सीरीज़ आपकी एक के बाद एक हिट फिल्में, सुजाता, साधना, मुझे जीने दो, बहुत लंबी फहरिस्त है ऐसी फिल्मों की।
जी जी हाँ। ये मदर इंडिया की रिलीज़ के बाद तो मेरे सारे देश में ऐसा हुआ कि मुझसे ज़्यादा टफ आदमी कोई नहीं है। तो मुझे फिर ऐसे रोल मिलने लग गए कि जैसे गांव का लठबाज, हाँ जी, अच्छा शहर का बदमाश। तो मैंने कहा यार तो मैं तो बदमाश ही हो जाऊंगा, लठबाज ही रह जाऊंगा। मैं कोई ये नहीं सोचा कि मैं चलो इस इस रोल में मैं पॉपुलर हो गया हूँ तो ऐसे ही रोल करता जाऊँ। नहीं, मैं I believe in experiment. जैसे मैंने यादें बना दी, वन एक्टर मूवी, फिल्म में सिर्फ एक ही एक्टर है घूम रहा है, And that got me Grand Prix from Berlin Film Festival. तो ऐसा करता रहता था मैं। नुकसान तो होता था, पैसा नहीं बनाया मगर हाँ, बहुत बहुत ज़्यादा।
पैसे का नुकसान होता था
रेशमा शेरा जो दिखा रहे थे उसमें तो बहुत ही ज़्यादा नुकसान हुआ।
जी, रेशमा शेरा के बारे में हमने ये सुना कि उसमें अमिताभ बच्चन को आपने गूंगा बना दिया ये सोच करके कि उनकी आवाज़ आपकी आवाज़ से बेहतर ना सुनाई दे।
उसमें तो अमिताभ बच्चन नहीं था वो, उसमें वो न्यू कमर था वो।
हाँ, लेकिन आवाज़ बहुत पावरफुल थी।
नहीं, आवाज़ तो बाद में पॉपुलर हुई जब उनकी पिक्चरें पॉपुलर हुई, क्योंकि वो गूंगा था, अपने आप को एक्सप्रेस नहीं कर सका, तो उसको ज़्यादा सिंपथीज़ मिली। ये सिंपथीज़ क्रिएट करने के लिए हमने ये रोल बनाया था, मगर ये तो नहीं मालूम था कि अगर हम एक अच्छा कैरेक्टर के हिसाब से चल रहे हैं, कहानी में तो डिफरेंट कैरेक्टर होते हैं, लोग डिफरेंट रोल करते हैं, मगर ये जो जो अफवाहें होती हैं वो कभी कभी दूरियां पैदा कर देती हैं दो कलाकारों के बीच में, ये ठीक नहीं होता।
तो कुछ हो गई थी दूरियां पैदा आपकी?
<laughs> नहीं, कोई कोई नहीं हुई। दूरियां पैदा करने की कोशिश की गई थी जैसे आप कर रहे हैं। <laughs>
दत्त साहब, फिल्मों ने आपको बलराज से Sunil Dutt बना दिया, फिल्मों ने आपको सड़क के लैंप से उठा करके बंगले में पहुंचा दिया, जनता का बहुत प्यार दिया, दुलार दिया, इतना सिनेमा ने आपको दिया, लेकिन आपने राजनीति के लिए उसी सिनेमा को छोड़ दिया, फिल्मों को छोड़ दिया।
मैं तो शरणार्थी हो के आया था, मुझे सपने में भी नहीं सोच सकता था कि जनता मुझे इतना प्यार करेगी, क्योंकि अगर जनता मेरी फिल्म नहीं देखती तो मैं इतना बड़ा कलाकार कैसे बन सकता था।
जिसको जनता ने कलाकार के तौर पर प्यार किया, वो आदमी अपनी कलाकारी छोड़ के राजनीति में कलाकारी दिखाने चला जाए, ये तो ठीक बात नहीं हुई।
क्या हुआ कि मैंने ये फिल्म बनाई रॉकी, रॉकी फिल्म बनाई और उसमें मेरा लड़का बड़ा कामयाब हो गया। तो मैंने कहा कि अभी एक बयान में दो तलवारें तो रह, रह नहीं सकती, या Sanjay Dutt रहेगा या हम रहेंगे। तो हमने कहा हमने काफ़ी देख लिया, ग्लैमर देख लिया, मैंने कहा अब इसको मैदान में आने दो।
राजनीति में आने की क्या ज़रूरत थी? लोकसभा का इलेक्शन लड़के पार्लियामेंट में पहुंचने का ये शौक कहाँ से आ गया आपको?
ये ये भी बताता हूँ आपको, इंदिरा जी की असासिनेशन के बाद I was in New York, मैं उस, उस वक्त न्यूयॉर्क में था। तो जब मैं वहाँ पे कंडोलेंस मीटिंग के लिए हम कौंसल जनरल के दफ्तर में गए, तो जब मैं बाहर आया तो मैंने देखा कि बहुत से सरदार भाई हमारे जो हैं वो वहाँ पे नाच रहे हैं, डांस कर रहे हैं और खुशियाँ मना रहे हैं। तो मुझे बड़ा दुख हुआ। जब मैं यहाँ पहुँचा दिल्ली में तो मैंने देखा कि रास्ते में ट्रक जले हुए हैं और गाड़ियाँ जली पड़ी हुई हैं। मैंने देखा कि सारा दिल्ली जो है जल रहा है। तो मुझे पता चला कि यहाँ सिखों को बहुत मारा गया है। तो मेरे सामने सारा वो वातावरण फिर से आ गया कि जैसे मैंने देखा कि जैसे हिंदुस्तान का बंटवारा जब हुआ था तो वो हालत थी। तो मैंने सोचा कि ये तो बड़ा गज़ब हो जाएगा हमारे देश के लिए। तो ये चीज़ मेरे दिमाग में चल रही थी। तो उसके फ्यूनरल के बाद मुझे फ़ोन आया राजीव जी का कि तुम इलेक्शन के लिए लड़ोगे, तुम इलेक्शन लड़ोगे?
तो मैंने मैंने कहा कि हाँ मैं ज़रूर लड़ूंगा, क्योंकि मेरे सामने ये था कि मैं अपनी तरफ से अपनी तरफ क्या योगदान दे सकता हूँ कि मेरा देश एक रहे, हम सेकुलर रहें, हम सब धर्मों के लोग मिल के रहें, तभी हमारा देश आगे बढ़ सकता है। That was the reason of my coming to politics.
जनता में से बहुत सारे लोग हैं जो आपसे सवाल पूछना चाहते हैं। जी हाँ, आपका सवाल?
84 में जब रॉयट्स हुए थे, जब इतने सिख मारे गए थे, तब भी यही पार्टी थी इस पावर में। How did this happen?
मैंने क्या किया है as a member parliament of the Congress party, मैंने तो पैदल चल के गया था मैं पंजाब।
नहीं दत्त साहब, वो कह रहे हैं कि आपने वही पार्टी ज्वाइन कर ली जिसको जिम्मेदार ठहराया गया था उन राइट्स के लिए।
पा, पार्टी की फिलॉसफी इंडिविजुअल ने किया है। I am talking about the philosophy is a basically a secular party and all I believe in that secularism, I believe in Gandhian philosophy and that's why whatever I am doing, I am not doing a wrong thing. अगर आप उनके प्रिंसिपल्स देखेंगे तो आप वैसे ही बिहेव करेंगे जैसा मैं कर रहा हूँ।
मेरा इल्ज़ाम दूसरा है दत्त साहब, मेरा इल्ज़ाम है कि जिस फिल्म इंडस्ट्री ने आपको इतना बड़ा बनाया, इतना मान सम्मान दिया, यहाँ तक पहुँचाया,
फिल्म इंडस्ट्री ने नहीं, फिल्म इंडस्ट्री नहीं, लोगों ने, पब्लिक ने, फिर हाँ, वो तो फिल्म इंडस्ट्री का नाम होता है।
पब्लिक ने फिल्में देख करके,
You know, आप आप भी आज जो यहाँ खड़े हैं इतने पॉपुलर हैं, इतना बड़ा स्टूडियो बना लिया है, तो ये पब्लिक ने जब आपके ये देखते रहते हैं उसकी वजह से। ये तो ये जब काफ़ी प्रोग्राम आते हैं, पब्लिक पसंद नहीं करती तो प्रोग्राम ख़त्म हो जाते हैं, और आप तो झंडा गाड़े हुए हैं पता नहीं कितने सालों से। <laughs> तो you have he has beaten all records of all the compares of this TV network and all. हाँ जी,
लेकिन आपने भी इतने बरसों से झंडा गाड़ा हुआ है, आपको कोई बीट नहीं कर सका है।
<laughs> नहीं नहीं
दत्त साहब, फिल्म इंडस्ट्री के लोगों की शिकायत यह है कि दत्त साहब ने फिल्म इंडस्ट्री के लिए कुछ नहीं किया।
कि क्या देखिए, मैं बीस साल से फिल्मी दुनिया से अलग हूँ और आज की प्रॉब्लम क्या है उनको बताना चाहिए मुझे कि ये ये हमारी प्रॉब्लम्स हैं, ये प्रॉब्लम्स हैं, कैसे सॉल्व हो सकती हैं, उनको हमें रास्ता बताना चाहिए कि इस तरह सॉल्व हो सकती हैं।
लेकिन दत्त साहब, आपको जब प्रधानमंत्री ने बुलाया और कहा कि आपको कौन सी मिनिस्ट्री चाहिए, तो आपको कहना चाहिए था कि I and B ministry चाहिए, मैं फिल्म इंडस्ट्री की कुछ मदद कर दूंगा।
नहीं नहीं, वो वो तो मैंने नहीं कहा, क्योंकि फिल्म इंडस्ट्री की मदद मैं क्या कर सकता हूँ उस वक्त, उस आधा घंटे में ज़्यादा फंस जाता होता, मैं फाइट ही नहीं कर सकता था उनके लिए। Then I have to talk about the point of my my government कि गवर्नमेंट क्या चाहती है। तो ये तो बड़ा अच्छा है कि मैं युवा युवा की तरफ हूँ और मेरे अपना स्पोर्ट्स की तरफ हूँ।
पचहत्तर साल की उम्र में युवा मंत्री
ये ये क्यों एक्सपोज कर रहे हैं सबके सामने मुझे, हाँ? क्यों जी? ये तो is hitting below the belt, below below the belt hit करना ठीक नहीं है।
नहीं, लेकिन ये तो जो पार्लियामेंट में आपकी पूरा छपा हुआ है बायोडेटा, उसमें आपकी उम्र भी लिखी हुई है।
हाँ जी, हाँ जी, वो तो गलती से लिख दी होगी उन्होंने। <laughs>
Aap Ki Adalat में आज कटघरे में मौजूद हैं फिल्म स्टार और राजनेता Sunil Dutt.
Aap Ki Adalat में यूनियन मिनिस्टर Sunil Dutt पर इल्जाम है कि ये राजनीति में मिसफिट हैं।
दत्त साहब, लोग कहते हैं कि आप भले आदमी हैं, सीधे साधे इंसान हैं, अच्छे आदमी हैं, तो राजनीति में कहाँ फंस गए? राजनीति तो कोई अच्छे घर के लोगों का काम नहीं है।
<laughs> मेरा ख्याल इल्ज़ाम तो सही है, मगर इसका जवाब देना पड़ेगा मुझे।
हाँ, जवाब तो देना पड़ेगा जी।
मैं इस मकसद के लिए नहीं आया था कि मैं किसी की कुर्सी छीन लूँ, किसी को माँ बहन की गालियाँ दे दूँ। मैंने पांच इलेक्शन जीती हैं, मैंने कभी अपने विपक्ष के नेता की निंदा नहीं की। तो
लेकिन जितनी लोग पदयात्रा करते हैं तो लगता है कि ये पद पाने के लिए यात्रा की जा रही है। आपकी पदयात्रा भी होती है और पद नहीं मिलता।
नहीं, पद के लिए मैं नहीं आया था यहाँ, मैं तो समाज सेवा के लिए आया था, क्योंकि डेमोक्रेसी में।
लेकिन दत्त साहब, पद तो मिला ना आज भारत सरकार में कैबिनेट मिनिस्टर है,
बीस बीस साल बीस साल के बाद।
और 20 साल आपने इंतजार किया तो भी आप नाराज़ नहीं हुए। ये सबसे बड़ी बात है कि आदमी को राजनीति में नहीं होना चाहिए।
नहीं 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 ऐसा थोड़ा ही है कि आप कहें कि भाई मैं डॉक्टर बनना चाहता हूँ, आप दसवीं जमात के बाद डॉक्टर बन जाए, तो ऐसे डॉक्टर कामयाब नहीं होते हैं। <laughs> तो
जब राइट्स हुए मुंबई में, आप मेंबर ऑफ पार्लियामेंट थे, आपकी पार्टी की सरकार थी केंद्र में भी, आपकी पार्टी की सरकार थी स्टेट में भी, तो आपने इस्तीफा दे दिया।
जी जी हाँ, दिया था, क्यों नहीं दूंगा, क्योंकि if wrong thing is happening. मैंने कहा कि पंद्रह दिन तक यहाँ राइट्स हो रहे हैं, कर्फ्यू लगा हुआ है, लोग मर रहे हैं, और यहाँ पे लॉ एंड ऑर्डर नहीं है, तो what's the use of elected government. तो मैंने रिज़ाइन कर दिया,
1985 में जब स्लम ड्वेलर्स की मांग उठाई थी और सरकार आपकी बात नहीं सुन रही थी, आपकी अपनी पार्टी की सरकार थी, आपने अपनी सरकार के खिलाफ मोर्चे निकाल दिए थे।
निकाल निकाला था, क्यों नहीं निकालूंगा। जनता, हम तो कह रहे हैं कि जनता की समस्याओं को लेके चलना है, डेमोक्रेसी में जनता की समस्याओं को लेके चलना है। अगर मेरी सरकार कोई गलती कर रही है तो it not be right on my part. अगर मैं समझता हूँ मेरी सरकार गलती कर रही है तो मुझे बताना चाहिए कि ये गलत हो रहा है, जन, जनता के हित में नहीं है, क्योंकि हर काम जनता के हित में होना चाहिए।
ऐसे ही लोगों को तो राजनीति में मिसफिट कहते हैं जो अपनी पार्टी के खिलाफ ही बोलने लगते हैं।
पार्टी तो अलग चीज़ होती है, पार्टी जनता जनता पार्टियां बनाती है।
नहीं, उस पार्टी ने आपको एमपी बनाया, टिकट दी।
नहीं, पार्टी ने मुझे टिकट ज़रूर दी, मगर मुझे वोट इन लोगों ने दिए हैं, ये जो बैठे हुए हैं इधर। तो मैं अगर इनको देखूंगा नहीं, इनकी प्रॉब्लम को नहीं देखूंगा, तो मुझे कोई हक नहीं है वो, वो टिकट लेने का। मैं कह दूंगा, मुझे कह देना चाहिए, देखिए अगर मैं जनता की प्रॉब्लम को आपके सामने समस्याओं को नहीं लाऊंगा तो मुझे कोई हक नहीं है, तो आप मुझे टिकट मत दीजिए। मैं तो यही कहूँगा।
उस राजनीति में आप चतुर नहीं थे, उसी का तो असर हुआ कि 15 महीने आपके बेटे को जेल में रहना पड़ा।
ठीक है, ये तो जो ज़िंदगी में मिल, मिलता है वो होता है। हमने बर्दाश्त किया उस चीज़ को, हमने उसको कोई ढंढोरा नहीं पीटा, कुछ नहीं किया, जो भी गम था अंदर लेते रहे कि ठीक है अगर उन्होंने ऐसा कर दिया है तो मैं तो वैसा नहीं बन सकता।
You know, हमें तो फेस करना है। अगर मैं पार्टीशन ऑफ इंडिया के बाद अगर सड़क पे लेट के अपने आप को ऊपर उठा सकता हूँ, तो हमने ये भी बर्दाश्त किया कि मेरा बेटा पंद्रह महीने डेढ़ साल वहाँ जेल में सड़ता रहा, और हम यही कर, कह सकते थे कि तू मेरा बेटा है, तू फेस कर ज़िंदगी में, उसे फेस किया। और ये मुझे इस चीज़ की खुशी है कि आज भी उसका केस चल रहा है और एक इतनी टेंशन के बावजूद भी फिर उसने अपना वो मकाम बना लिया एज एन एक्टर। नहीं तो बड़ा मुश्किल होता है कि इतना बोझ आपके ऊपर हो, इतनी टेंशन हो और आदमी कैमरे के सामने आए और बिल्कुल अपने आप को बदल दे।
आपने Sanjay Dutt को कहीं बाहर मॉरिशस में शूटिंग कर रहा था, आपने यहाँ बुलाया था
मैं बुलाया था जी बिल्कुल यहाँ। मैंने कहा तुम आ जाओ यहाँ फ़ौरन, वो फ़ौरन आ गया। अगर वो गिल्टी होता तो क्यों आता? यहाँ तो लोग सालों साल घूम रहे हैं उधर ही बाहर कंट्री में घूमेंगे। मैंने कहा तुम आ जाओ, तो आ गया वो।
और आते ही उसको एयरपोर्ट पर अरेस्ट किया, और इस तरह से अरेस्ट किया जैसे किसी आतंकवादी को अरेस्ट करते हैं।
जी हाँ बिल्कुल बिल्कुल ऐसा ही किया, ऐसा ही किया उन लोगों ने।
तो आपको ये नहीं लगा कि आपने गलती की अब उसको यहाँ बुला करके?
No no, I perform my duty, honesty, we are honest people. हमने कहा कि देखो तुम आ जाओ, वो आ गया। He was honest, I was honest, it is up to them how they treated him.
आपकी अपनी पार्टी की सरकार थी, आपकी अपनी पार्टी के मुख्यमंत्री थे।
मैं मानता हूँ इस चीज़ को <laughs> मैं मानता हूँ इस चीज़ को, मगर वो एक वो बड़ा अच्छा शेर है ना कि वो अपनी खून ना बदलेंगे, हम अपनी वज़ह क्यों बदलें, सुबह सर बन के क्यों पूछें कि हमसे सरगरां क्यों हैं। तो हम हम हैं, वो वो हैं, तो हम हम अपने आप को क्यों बदलें? हमारा तो एक तरीका जो है, जो रास्ता हमारा है, उस रास्ते से हम कभी हटेंगे नहीं।
जिन शरद पवार के बारे में आपने इंटरव्यू में ये कहा कि उन्होंने अपनी राजनीति की वजह से Sanjay Dutt के साथ ही किया, केस बनवाए, जेल भेजा, उन्हीं की पार्टी के साथ मिलकर के आपकी पार्टी जब चुनाव लड़ती है तो आपको दुख नहीं होता?
नहीं, ये मैंने कभी नहीं कहा। मैंने कभी ये नहीं कहा कि शरद पवार की वजह से ऐसा हुआ है, ये हुआ है, वो हुआ है। वो लोगों ने कहा होगा, मगर मेरे मुंह से ऐसे लफ्ज़ निकल नहीं सकते क्योंकि मैं ऐसा सोचता भी नहीं हूँ। You know, ये सरकार थी मेरी, मुझे मालूम था कि मैं ये कर रहा हूँ, सरकार को अच्छा भी नहीं लगेगा, मगर मैंने किया। मैं अब हम अपने रास्ते को क्यों छोड़ दें? मगर मैंने ये कभी ये नहीं कहा ये ये फ़लाँ ने किया है, फ़लाँ ने किया है। जो जिस लोगों ने भी किया है, they were performing their own duty, I was performing my duty as a father. अच्छा, अब मैं, आप मुझसे ये सवाल पूछ सकते हैं कि मेरी ड्यूटी एज ए फादर सही रही कि नहीं रही, वो वो उसका जवाब मैं दे सकता हूँ आपको। उनके उनके बारे में मैं क्यों सोचूँ?
अभी तो मैं आपसे ये पूछ रहा हूँ कि आपकी ड्यूटी एज ए पॉलिटिशियन सही रही कि नहीं रही?
कौन सी?
कोई भी अगर पॉलिटिकल लीडर है, उसकी पार्टी का चीफ मिनिस्टर है, उसकी पार्टी के नेता हैं, उनके समय में ऐसा केस होता है तो कम से कम अपनी पार्टी से तो वो लड़ेगा, कम से कम इस्तीफा दे देगा, छोड़ देगा।
क्यों, किस लिए?
जब जब ये सब हुआ था संजू का, मेरे बेटे का, उन्होंने कांग्रेस का कांग्रेस का राज था। Individuals don't matter, is the party that matters. तो उस वक्त मैंने कांग्रेस नहीं छोड़ी थी, तो कांग्रेस तो उस वक्त मुझे छोड़ देनी चाहिए थी। मैं कांग्रेस के इंडिविजुअल के साथ नहीं हूँ, मैं कांग्रेस की फ़िलासफ़ी के साथ हूँ।
आप जिम्मेदार किसको मानते हैं? ये जो केस बना, जेल में रहना पड़ा और आज तक केस चल रहा है, किसको जिम्मेदार मानेंगे?
मैं ज़िम्मेदार मानूंगा अपनी किस्मत को कि हमारी ज़िंदगी में ये लिखा था कि हमको ये होना है, हमारे साथ ये होना है। वो हमारे यहाँ मुहावरा है ना कि होनी को कौन टाल सकता है। ये होना था, हमें सफ़र करना था, हमारे नसीब में लिखा था कि ये होगा वे तुम्हारे साथ, तुम सफ़र करोगे, तेरा बेटा जेल में जाएगा। हमने बर्दाश्त किया। हम अगर किसी को इल्ज़ाम लगाएंगे तो क्या उस मिलेगा, क्या हमको क्या मिलेगा?
कम से कम जनता को पता चल जाएगा असलियत क्या है।
नहीं, जनता जानती है, उनको बार बार बताने की क्या ज़रूरत है। They know it very well कि मैं मैं क्या हूँ, मेरे मेरी मेरी धर्मपत्नी की कितनी खिदमत है देश के लिए, हमने क्या क्या किया, सब जनता जानती है। अगर हम सोचें कि ज़िंदगी में फूल ही फूल हैं, कांटे नहीं हैं, तो जब कांटे आ जाएंगे तो फिर आपको चलना मुश्किल हो जाएगा।
लेकिन आपकी ज़िंदगी में जितने कांटे आए शायद ही किसी की ज़िंदगी में आए होंगे।
हाँ, वो वो भी है ना कि वो ये वो भी बड़ा अच्छा शेर है कि कांटों से भी निभा किए जा रहा हूँ मैं, है नहीं? तो ये भी है ना। <laughs>
Aap Ki Adalat में आज हम जनता की तरफ से मुकदमा चला रहे हैं। फिल्म स्टार से पॉलिटिशियन बने, कैबिनेट मिनिस्टर बने Sunil Dutt पर।
Aap Ki Adalat में Sunil Dutt पर आरोप है कि अपने परिवार के लिए इन्होंने सिद्धांतों से समझौते किए।
मैंने आपकी बेटी का, प्रिया दत्त का एक इंटरव्यू पढ़ा जिसमें उन्होंने कहा था कि बचपन में बहुत स्ट्रिक्ट फादर थे आप, सनसेट होते ही बच्चों को घर पे आ जाना पड़ता था, टीवी एक लाउंज में लगा हुआ था, उसको लिमिटेड टाइम में देख सकते थे।
अब मैं तो ऐसा चाहता हूँ ऐसा हर घर में हो जाए, क्योंकि क्या है कि बच्चों को ये महसूस नहीं होना चाहिए कि ये बड़े बड़े माँ बाप के बच्चे हैं कि उनके कमरों में भी टीवी लगा हुआ है, उनके इधर भी टीवी लगा हुआ है। और और ख़ासकर मैं समझता हूँ कि अगर बच्चे शाम को घर पे आ जाते हैं तो एक अच्छा माहौल, वातावरण बनता है। तो एक
लेकिन आपको नहीं लगता कहीं बेटे की परवरिश में कमी रह गई?
ये बच्चियाँ जो हैं ज़्यादा डोसाइल होती हैं, बच्चे थोड़े एग्रेसिव होते हैं। तो <laughs> हमने एक दिन पहले उसको पकड़ लिया, क्योंकि जो मेरे आते थे प्रोड्यूसर्स और जो जो सब लोग आते थे मुझे मिलने, तो बड़ा पैम्पर करते थे उसको।
कि भाई Sanjay Dutt Sunil Dutt का बेटा है। तो वो कई बार बैठे हुए मेरे ड्राइंग रूम में, तो वो सिगरेट विगरेट पीते थे तो बाहर ड्राइंग रूम में बाहर फेंक देते थे। तो एक दिन मैंने देखा कि ये वहाँ बाहर गार्डन में ऐसा लेटा हुआ है, लेटा हुआ तो नीचे से धुआं आ रहा है। <laughs> तो मैंने देखा अरे क्या है ये, तो मैंने पकड़ के उसको खींचा तो देखा कि <laughs> वो सिगरेट पी रहा है, ऐसा उसके उंगलियों में सिगरेट था। तो मैंने कहा, मैंने मिसेस दत्त से कहा, मैंने कहा ये ये तो बड़ी गड़बड़ है, ये तो फिल्म में जो लोग आते हैं तो ख़राब कर देंगे इसको। तो फिर हमने डिसाइड किया इसको चलो सनावर भेजते हैं। तो हमने उसको सनावर भेजा, बोर्डिंग स्कूल में।
बोर्डिंग स्कूल में। ड्रग्स उन्होंने लेना शुरू किया, जो भी काफ़ी गंभीर समस्या थी।
हाँ जी, I have a feeling कि ये सब चीज़ें उसको हुई हैं क्योंकि वो माँ के बहुत करीब था और माँ भी उसके बहुत करीब थी, तो ये उनकी डेथ को बर्दाश्त नहीं कर सका ये, आ, क्योंकि अच्छा। और देखिए ये भी क्या बात है कि ये हम उनको अमेरिका से ले आए थे वापस, तो ब्रीच कैंडी में फिर बीमार हो गई, ब्रीच कैंडी में पड़ी हुई थी। और मुझे याद है कि सेवन सेवन मई नाइनटीन एटी वन में ये संजू की पिक्चर रिलीज़ हो रही थी, रॉकी रॉकी पहली फिल्म।
रॉकी जो पहली फिल्म आपने बनाई थी,
और आप जानते हैं कि एक कलाकार के लिए पहली फिल्म तो एक एक ऐसा होता है कि वहाँ एक बहुत सी बड़ी चीज़ होती है उसकी ज़िंदगी शुरुआत।
कलाकार के लिए बहुत बड़ी और एक पिता के लिए बहुत बड़ी कि बेटे की पहली फिल्म लॉन्च हो रही है।
जी हाँ, एग्जैक्टली जी हाँ। तो वो मेरी धर्मपत्नी मुझे कहती हैं कि देखिए मैं तो उसका प्रीमियर देखने ज़रूर जाऊंगी। तो हमने कहा ठीक है। मैंने डॉक्टरों से परमिशन ले ली, मैंने एम्बुलेंस का अरेंज कर लिया, स्ट्रेचर का और इसका अपना व्हील चेयर का भी अरेंज कर लिया। कहती है मैं अपने बच्चे की बेटे की पिक्चर ज़रूर देखना चाहती हूँ, प्रीमियर इसका। हमने टिकट भी, मैंने कहा कि एक टिकट जो है अपना जो देते हैं उन्होंने दिए, तो हमने संजू के साथ इनकी सीट रखी। मैं कहा तो आप संजू के साथ बैठेंगे। तो सेवन्थ को था उसका प्रीमियर और थर्ड में कुछ ही डाइड। तो अब इसको मालूम नहीं था, ये was young boy at that time, उसको उसको पता ही नहीं था कि मैं रोऊं या मैं खुशियाँ मनाऊं कि मेरी पिक्चर रिलीज़ हुई है। तो इस कश्मकश में वो I think he started this and I don't blame him because क्या होता है कि कई ऐसे माहौल में लोग तो आत्महत्या भी कर लेते हैं।
एक इम्प्रेशन उनके बारे में, संजय के बारे में पब्लिक माइंड में ये ज़रूर है कि जो अंडरवर्ल्ड के लोग हैं उनसे कहीं ना कहीं उनके कोई कनेक्शन रहे हैं।
अंडरवर्ल्ड के साथ तो मेरे भी कनेक्शन थे। <laughs> हाँ, झूठ क्यों बोले आपसे? मस्तान मेरा बड़ा अच्छा दोस्त था, और करीम लाला मेरे बड़े अच्छे दोस्त थे। जो कलाकार है वो तो सभी से मिलता है, किसके नहीं मिलता? हाँ जी,
लेकिन साहब अगर वो कलाकार का इस्तेमाल करने लगे,
नहीं, अगर इस्तेमाल करें तो गलत है। अगर वो कलाकार उनके साथ स्मगलिंग करता है, अगर वो कलाकार उसके साथ मिल के लोगों को कत्ल करता है, तो वो भी वैसा ही है जैसे वो हैं। मगर एक कलाकार एक, वो आते हैं, मिलते हैं, अगर वो मस्तान आता था हमको मिलता था, अल्टीमेट उसने पॉलिटिकल पार्टी बना ली, पॉलिटिकल पार्टी बना के इलेक्शन लड़ा है, तो ये मेरा कसूर है।
आपके बारे में कभी किसने उंगली नहीं उठाई, लेकिन संजय के बारे में ज़रूर उंगलियां उठी।
नहीं नहीं, इसलिए कि आजकल उंगलियां उठाने वाले ज़्यादा हो गए हैं, माफ़ कीजिएगा। उस ज़माने लोग अंडरस्टैंड करते थे, वो अंडरस्टैंड कर सकते थे कि ये आदमी जो है ऐसा नहीं हो सकता। हम हम मिलते थे, वो आ, आते थे पार्टियों में, फिल्मी पार्टियों में आते थे वो।
ये बताइए, ये बात सही है कि हमेशा तो आपने सांप्रदायिकता के खिलाफ लड़ाई लड़ी, आप शिवसेना के विरोधी रहे, लेकिन संजय जब केस चल रहा था उस समय सरकार थी शिवसेना की, बीजेपी की, उस समय आपने Bal Thackeray की मदद ली,
Bal Thackeray ji is my old friend. जब मैं राजनीति में नहीं था उस ज़माने से मैं उनको जानता हूँ, and he respects me, I respect him. और मैं मिला उनको इसलिए कि उस उस ज़माने में उनकी सरकार थी, मिस्टर Bal Thackeray की उनकी सरकार थी, और आपको याद होगा वो कहते थे कि चाबी मेरे पास है, तो जिसके पास चाबी होती है आदमी उसी पास जाता है।
रिमोट कंट्रोल।
हाँ जी, रिमोट कंट्रोल मेरे पास है। अब जिसके पास चाबी होती है रिमोट कंट्रोल उसी के पास आदमी जाएगा ना जी। And for my son, you know when he has a problem, अगर वो बीमार है तो मैं उसको डॉक्टर के पास नहीं ले जाऊंगा। अगर उसको कोई प्रॉब्लम है, अगर कोई पॉलिटिकल प्रॉब्लम है तो मैं किसी पॉलिटिशियन के पास ही लेके जाऊंगा। तो that is the reason. हाँ
आपको नहीं लगा कि कहीं सिद्धांतों के साथ समझौता करना पड़ा?
नहीं, बिल्कुल नहीं। या तो मैं होता कि उनकी पार्टी ज्वाइन कर लेता कि ठीक है आपने मेरे बेटे की मदद की है, मैं शिवसेना ज्वाइन करता हूँ, तब तो सिद्धांतों के साथ समझौता हूँ।
मैंने तो ये सुना है कि जब अगला इलेक्शन हुआ तो आप इलेक्शन इसलिए नहीं लड़े क्योंकि Bal Thackeray ने आपसे मना किया था,
नहीं नहीं, अब अब मैंने क्यों लड़ी है, उस, उन्हीं के कैंडिडेट के खिलाफ लड़ी है। दो दो इलेक्शन लड़ी है अभी, 99 की भी और अभी की भी।
लेकिन उस वक्त तो नहीं लड़ा था।
नहीं, उस वक्त मैंने इसलिए नहीं लड़ी because I didn't agree with my leadership, that was my reason. Because I you know I generally felt कि this is not the right time. I I didn't leave the party, but मुझे अभी भी याद है कि नरसिम्हा राव जी ने, मैं हॉस्पिटल में था, उन्होंने कहा कि तेरा नाम अनाउंस कर रहे हैं, और मैंने उनसे कहा कि मैं इलेक्शन नहीं लड़ूंगा। मगर ये mister Bal Thackeray, according to me, he I I think he is a good leader. उन्होंने कोई ऐसी कंडीशन नहीं लगाई थी मुझे कि देखो मैं ये कर रहा हूँ तो तुम इलेक्शन नहीं लड़ना। I think he छोटे आदमी सोचते हैं, Bal Thackeray ऐसा नहीं सोचता।
लेकिन आपकी पार्टी में ऐसे लोग थे जो नहीं चाहते थे अब आप चुनाव लड़ें उस समय।
I knew कि there are some people in my party जो मुझे मुझे, मुझे खुद ही हरा देंगे,
आज वही नेता वापस आपकी पार्टी के साथ मिलकर के चुनाव लड़ रहे हैं।
नहीं, मैं किसी नेता की बात नहीं की, मैंने किसी नेता की, आप क्यों मुझसे ये करवा रहे हैं? <laughs> मैं मैं बात कह रहा हूँ, मुझे मुझे ये ठीक नहीं
उस समय जो आपकी पार्टी के लीडर थे महाराष्ट्र में, अगर आप नाम नहीं ले रहे हो तो मैं भी नाम नहीं लूँगा, लेकिन सच ये है कि उस समय जो आपकी पार्टी के नेता थे महाराष्ट्र में, वो फिर आपकी पार्टी के साथ मिलकर के चुनाव लड़ रहे हैं।
जी, it is a decision of the party, political party, great leaders. I am not a great leader, I am मैं तो सद्भावना के सिपाही हूँ, आप तो जानते ही हैं।
Aap Ki Adalat में आज सवालात और इल्ज़ामात के घेरे में है स्पोर्ट्स मिनिस्टर Sunil Dutt.
Aap Ki Adalat में स्पोर्ट्स मिनिस्टर Sunil Dutt पर इल्जाम है कि इनके शासन में खेलों का बुरा हाल है।
दत्त साहब जिस दिन स्पोर्ट्स मिनिस्टर बने थे आपने कहा था कि सबकी खबर लूँगा, सारी फेडरेशन से हिसाब लूँगा, उनको पटरी पर लाऊंगा, लेकिन तीन महीने बाद आप बदल गए। आप कह रहे हैं सारी जो फेडरेशन है वो ऑटोनोमस बॉडी है, आप कुछ नहीं कर सकते।
वो ऑटोनमस तो हैं वो, ये तो मानना पड़ेगा। मैं उनसे मिल भी रहा हूँ अभी, मैं मेरा ख्याल है कि काफ़ी फेडरेशन के चीफ से मिल मिल चुका हूँ। मैं उनसे उनकी फीडबैक ले रहा हूँ, क्योंकि जो पंद्रह बीस साल से तीस साल से जो फेडरेशन लगी हुई हैं, तो यकदम उनका मोड बदलना तो बड़ा मुश्किल हो जाता है डेमोक्रेसी में, क्योंकि मैं डिक्टेटर तो हूँ नहीं, मैं कहूँ कि नथिंग डूइंग, चलो आप ख़त्म हो गए, मैं नया बना लेता हूँ, तो फिर आप ही कहेंगे कि Sunil Dutt डिक्टेटर बन गया, तो ये तो मैं नहीं हो सकता जी।
अगर इनके लिए आप डिक्टेटर बन भी जाएंगे जनता बहुत खुश होगी।
कुछ अच्छा ठीक है
जितनी भी स्पोर्ट्स फेडरेशंस हैं वो सब के सब बड़े बड़े पॉलिटिकल लीडर्स के हाथ में हैं। प्रिय रंजन दास मुंशी दस साल से फुटबॉल फेडरेशन के चेयरमैन बने हुए हैं, आपकी कांग्रेस पार्टी के नेता हैं, कैबिनेट मिनिस्टर हैं, लेकिन फुटबॉल में हमारा देश एक सौ तैंतालीसवें नंबर पर है।
जी जी
विजय कुमार मल्होत्रा बीजेपी के बड़े भारी लीडर हैं, आर्चरी में लीडर बने हुए हैं, आज तक हमने कभी एक एक तीर निशाने पर नहीं लगा।
जी अच्छा,
जगदीश टाइटलर हैं, वो जूडो फेडरेशन के अध्यक्ष बने हुए हैं। सुरेश कलमाडी हैं, वो ओलंपिक एसोसिएशन के अध्यक्ष बने हुए हैं, वो एथलेटिक्स के भी अध्यक्ष हैं। कोई भी कोई भी आप स्पोर्ट्स फेडरेशन उठा के देख लीजिए, उसके लीडरशिप में बैठा हुआ कोई नेता मिलेगा।
आप मेरे साथ, मुझे मेरे पर मेहरबानी क्यों नहीं करते हो? आप ऐसा करो कि सारे नेताओं को यहाँ बुला लो, ये महारथियों को, उनको इंटरव्यू करो, यहाँ बुलाए।
वो सब इतने चिकने घड़े हैं दस साहब की कुछ असर नहीं होगा उनके ऊपर।
नहीं नहीं नहीं, ऐसा आप आप उन घड़ों में से ही पानी निकाल लोगे, ऐसा मुझे मालूम है ना, है ना?
हाँ, आप पूछिए।
हाँ जी।
You have, when I say you, mean the people humiliated Dhanraj Pillay, who paid a fourth Olympic. Not very many people have done. What action have you taken, the people who disarmed, the people who made him to sit down? Thanks, sir.
ये बात सही है दस साहब की, जब लोग धनराज पिल्ले को रोते हुए देखते हैं तो बहुत तकलीफ होती है और लगता है कि आपके जैसा आदमी तो कम से कम कुछ करे।
I hate myself You know, any athlete being humiliated, if I had this feeling of athlete being humiliated, I will never go to a village. I, when I went over there, the village, I met each and every athlete over there. I was sitting on the ground and watching the match of uh, this uh, uh, this uh, Leander and uh, Bhupathi.
Leander Paes.
Uh, when they were playing over there, the first match, I, I was sitting on the floor over there.
लेकिन दत्त साहब, मैंने मैंने जो रिपोर्ट्स पढ़ी हैं उसमें तो पता चला कि आपको भी ह्यूमिलेट किया गया था, आपके भी रहने की जगह जो मेन कॉम्प्लेक्स था उससे बहुत दूर एक होटल में रखी गई थी।
there no, that is a different matter altogether. I don't have any complexes. That's why I didn't. Uh, I was staying in a different hotel altogether.
लेकिन ये सच है कि नहीं है?
The Olympics हो गए.
जो खिलाड़ी वहाँ गए थे उन्होंने ये कहा कि पहली बार कोई मिनिस्टर ऐसा था जो खिलाड़ियों के को बुला करके उनके साथ तस्वीर खिंचा रहा था। उन्होंने कहा पहली बार कोई मिनिस्टर ऐसा था जो खिलाड़ियों के साथ घुल मिल रहा था, उनका हौसला अफजाई कर रहा था।
Yeah. Right. Uh,
ये बात सही है। इसीलिए आपसे उम्मीद है, उन खिलाड़ियों को उम्मीद है, जनता को उम्मीद है कि कम से कम आप कोई एक्शन लेंगे।
it takes time. It takes time. When the things are bad, you can't make a building overnight. It took him uh, at least two, three years to make this beautiful monument. You, if you, if you tell him, no, do it in one day, this is not possible.
Sir आ, मेरा सवाल यह है कि ओलंपिक से कुछ दिन पहले हॉकी के कोच को हटा दिया गया कि भारतीय टीम का प्रदर्शन अच्छा नहीं चल रहा है और अब फॉरेन कोच रखा जाएगा, लेकिन आज हम देखते हैं कि वही हॉकी कोच को द्रोणाचार्य अवार्ड दिया जाता है। तो वो कोच का प्रदर्शन अच्छा था या ख़राब था, मतलब किस बेसिस पे उनको द्रोणाचार्य अवार्ड दिया जाता है?
ये बहुत अच्छा सवाल आपने पूछा है। हाँ जी हाँ। क्या होता है कि जब ये जो अवार्ड देते हैं ना, वो मिनिस्टर नहीं देता, मिनिस्टर कमेटीज़ बनाता है। As a minister in a democracy I can't tell them. अगर मेरे ऊपर है तो फिर मैं कमेटी नहीं बनाऊंगा। If I form a committee, it is the committee's responsibility किसको वो चुनते हैं किसको नहीं चुनते हैं। And according to me, if you ask me, that was a wrong selection from my side. हाँ जी
Dutt साहब, अगर आप इतने हेल्पलेस दिखेंगे तो तो जनता को बहुत तकलीफ होगी।
जी नहीं नहीं, हेल्पलेस नहीं हूँ।
देखिए क्या
There is there is always a logic. देखो क्या होता है कि जब अगर आप कहें, देखिए ये दो चीज़ें होती हैं। अगर तो मैं कहूँ कि मैं जो कहूँगा वही ठीक होगा। क्या है कि आज अब देखिए कि जब ये अर्जुना अवार्ड हुए हैं उसमें मेरा कोई कोई नहीं है, हमने कमेटी बनाई। कमेटी में आप, आप खुद जानते हैं कि कमेटी में अगर हम इंटरफेयर करेंगे, आज पहले हमारे बनती है जैसे कमेटी।
नहीं दत्त साहब, आप आप कम से कम आप स्पोर्ट्स की पॉलिसीज़ ऐसी बनाएं जिसमें कोच का सिलेक्शन ठीक तरह से हो, जिसमें खिलाड़ियों को फैसिलिटीज़ ठीक से मिले, जिसमें अवार्ड का निर्धारण कम से कम ठीक तरीके से हो।
हाँ
अगर आप उसकी पॉलिसी बदल देंगे तो फिर कोई कमेटी कुछ नहीं कर पाएगी।
नहीं जी, देखिए बेसिक देखिए क्या होता है कि कोच की सिलेक्शन मेरे ऊपर नहीं है, because I am not expert on a game, I am a minister.
आज अगर आज कोई मिनिस्टर बनता है और ये कहता है कि जो आ, मैं बॉक्सिंग जानता हूँ, मुझे मालूम है अच्छा कोच कौन है, तो it be wrong on the part of minister. If I am boxer myself, उसी वक्त मैं जानूंगा। अब जैसे मैं फिल्मी दुनिया में हूँ, अच्छा फिल्मी दुनिया के बारे में कोई वैसा होगा तो मैं कहूँगा कि फ़लाना डायरेक्टर बड़ा अच्छा है, फ़लाना ये बड़ा अच्छा है, because मैं उस प्रोफेशन से हूँ। मगर अगर आप ये कहें कि मैं बॉक्सिंग के बारे में भी जानता हूँ, मैं हॉकी के बारे में भी जानता हूँ, मैं फुटबॉल के बारे में भी जानता हूँ, तो फिर तो फेडरेशन की ज़रूरत ही नहीं है, फिर तो मैं सब कर लूँगा।
नहीं, जिस तरह देखिए सारे सारे जो नेता हैं वो फुटबॉल भी जानते हैं, क्रिकेट भी जानते हैं, हॉकी भी जानते हैं।
हाँ जी, हाँ जी, नहीं नहीं नहीं
आप सोचिए दत्त साहब, अगर यही पॉलिटिकल लीडर कल को फिल्में बनाने लगेंगे तो क्या होगा?
नहीं नहीं, सवाल सवाल ये पैदा, मैं दूसरे नेताओं की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं अपनी बात कर रहा हूँ।
दत्त साहब, मैं आपको दावे से कह सकता हूं, जो आदमी फुटबॉल फेडरेशन में है उसको फुटबॉल खेलना नहीं आता, जो हॉकी फेडरेशन में उसको हॉकी नहीं आता, जो आदमी बॉक्सिंग फेडरेशन में है उसने कभी एक घूंसा भी नहीं मारा होगा।
हाँ जी, हाँ, तो क्या क्या उस, वो इलेक्ट कैसे हो जाते हैं फिर?
ये लोग, उन्होंने एक, एक अपना एक जाल बनाया हुआ है और सिर्फ वो ये जानते हैं कि मंत्री जी से और ब्यूरोक्रेट से काम कैसे कराना है, इसलिए वो फेडरेशन बने रहते हैं।
No no no, I don't agree with you. ना तो मंत्री जी, सवाल ये पैदा होता है कि सडन नॉर्म्स हैं, वो उनके अपने लोग हैं जो सिलेक्ट करते हैं, उनके बाद अपने एक्सपर्ट हैं जो सिलेक्ट करते हैं। आज अगर ये फेडरेशन जो है आपकी ओलंपिक की जो जो, जो कलमाडी है, उसका जनरल सेक्रेटरी जो है, he himself is a shooter, he has been awarded, he is himself is a shooter.
ये तो, ये तो देखिए शो पीस दो चार रखते हैं दत्त साहब, दो तीन शो Piece वहां जरूर रखते हैं दिखाने के लिए,
हाँ जी, वो वो तो that's what it is. अच्छा, in in the same way hockey, हाँ जी,
दो तीन ऐसे दिखाने के लिए शो पीस रखते हैं, लेकिन असलियत में जो लोग कंट्रोल कर रहे हैं उनका स्पोर्ट्स से कोई लेना देना नहीं। और ये बात हर खेल के लिए है,
नहीं नहीं, मैं बताऊँ आपको, अगर उनका कुछ लेना देना नहीं है फेडरेशन, या तो हम फेडरेशन को चेंज करें, उनका कॉन्सेप्ट चेंज करें।
बिल्कुल चेंज करना चाहिए।
अच्छा,
लेकिन ये जितनी फेडरेशन हैं इनको चलाने वालों का सारा टाइम इस चीज़ में नहीं जाता कि खिलाड़ी कैसे प्रोग्रेस करें, वो कैसे फॉरेन ट्रिप बनाएं, इसमें उनका ध्यान जाता है।
हम इन सबको मिल रहे हैं, फेडरेशन के चीफ को मिल रहे हैं, उनके सेक्रेटरीज को मिल रहे हैं, उनसे ओपिनियंस ले रहे हैं, क्योंकि ये चीज़ें जो होती हैं ये ऐसी चीज़ें नहीं हो जाती कि ओवरनाइट आप उन चीज़ों को बदल दें। पहले उसकी जानकारी करनी पड़ेगी, देखना पड़ेगा कि उनके पॉइंट ऑफ व्यूज़ क्या हैं, हमारे पॉइंट ऑफ व्यूज़ क्या हैं, फिर एक पॉलिसी बनती है, पॉलिसी बन के इम्प्लीमेंटेशन होता है। ये बड़ा अच्छा है कि आप लोग ये सब महसूस कर रहे हैं कि these federation जितनी भी है उनमें कुछ कमियां हैं, सब कुछ है, उनको कैसे दूर करना है ताकि सबसे ज़्यादा बेनिफिट जो है हमारे प्लेयर्स को मिले। ज़रूर मिलेगी
अगर आप स्पोर्ट्समैन से मिलेंगे जो वाकई में खेलते हैं और जहां पर वो फेडरेशन के लोग ना बैठे हों, तब आपको असलियत पता चलेगी।
जी। स्पोर्ट्समैन से मिले, इसने ये हमारे राठौर जी ने कहा है, ही गिव ए स्टेटमेंट कि you know all these federations they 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 been wonderful and they have helped him a lot.
He said that?
एक एक एक्सेप्शनल केस हो सकता है।
नहीं, मैं ये मैं कहता हूँ कि है तो, मगर एक चीज़ मैं बताऊँ आपको कि ये चीज़ें ज़रूरी हैं कि हम उसकी जानकारी करके उसमें रिफॉर्म्स लाएं। रिफॉर्म्स ऐसी ऐसी हों जिससे कि बेनिफिट मिले ए, हमारे खिलाड़ियों को।
देखिए दत्त साहब, सौ करोड़ के मुल्क में एक मेडल आए, ये देश के लिए तो शर्म की बात है ही है।
नहीं नहीं, मगर अजीब अजीब है, अजीब है कि नहीं नहीं, सवाल ये पैदा होता है कि ये मेरा ख्याल है कि this is not fair on your part कि जो आदमी तीन महीने में बना है मंत्री और आप उसको कह रहे हैं कि ओवरनाइट चीज़ें बदल दी जाए तो हो नहीं सकता।
नहीं नहीं, आपसे ओवरनाइट बदलने के लिए तो नहीं कह रहे, लेकिन चूंकि आपके जैसा
आप किसी और को ले आइए जो तीन महीने में चीज़ें बदल दे तो मैं मैं आई सैल्यूट the guy. चलिए, आप सब में जो बैठे हुए हैं वो आ जाएं मेरे साथ, मेरे साथ आ जाएं, जो वो कहेंगे मैं करूँगा, और अगर चीज़ें बदल जाएं तो I salute that man, I put him on my chair.
नहीं, आपके जैसा चूंकि
सवाल ये नहीं नहीं नहीं
कम से कम आप ये वादा कर सकते हैं कि आप ये करने की कोशिश करेंगे।
नहीं, देखिए मैं चल नहीं रहा। आप देखिए कि एनी किसी मिनिस्टर ने नेहरू सेंटर में जाके विज़िट की थी? आप मुझे बताइए। अब मैं पूछ पूछ सकता हूँ ना सवाल आपसे।
बिल्कुल पूछ सकते हैं।
मैं आप मुझे बताइए कौन से स्पोर्ट मिनिस्टर ने नेहरू स्टेडियम में जाके देखा कि किस हालत में ये हमारे ओलंपियंस रहते हैं? अभी जाके देखिए, हालत देखिए वहाँ की। Somebody must visit over there and you send your cameraman over there and you see what the uh, conditions are there. Improvement is there. हमने आज ओलंपियंस के बारे में अगर प्लेयर्स के बारे में सोचता नहीं तो मैं पचास डॉलर उनका इंक्रीज़ क्यों करता? कि मुझे मालूम है कि ये चीज़ें गलत हुई हो रही हैं, उनको सुधारने के लिए you can't expect a minister overnight he become something. हाँ, if I was a badshah, if I was a dictator, I will wipe out everybody, मैं पूरे स्टाफ को चेंज कर दूंगा, मैं सब चीज़ें चेंज कर दूंगा। फिर ऐसा तो होता नहीं है डेमोक्रेसी में। आप ही मुझे गालियाँ देंगे, आप सब गालियाँ देंगे कि Sunil Dutt अपने आप को क्या समझता है, डिक्टेटर बनता है क्या ये?
नहीं दत्त साहब, अगर ये स्पोर्ट्स को सुधारने के लिए आप डिक्टेटर बन जाएंगे तो जनता तारीफ करेगी, कोई कोई सवाल नहीं पूछेगा।
हाँ जी, नहीं नहीं, वो नहीं, ऐसा नहीं होता, ऐसा नहीं होता, ऐसा नहीं होता। ये ये गलत चीज़ उनको बस सिखाइए <laughs> तो, तो, तो सबको चाहे कि डिक्टेटर बन जाए। तो।
ये थे जनता के इल्ज़ामात और सवालात स्पोर्ट्स मिनिस्टर और फिल्म स्टार Sunil Dutt पर। अब वक्त है आज की कार्रवाई पर जनता के जज वाईसी हालन के फैसले का।
लगाए गए चार्जेस और विद्वान वकील की दलीलों को मद्देनज़र रखते हुए अदालत इस नतीजे पर पहुंचती है कि Sunil Dutt पर अधिकतर चार्जेस सिद्ध नहीं हो सके हैं। अगर आपने अपने को प्रमोट किया है तो ये हर एक का हक है, अगर किसी को नुकसान नहीं पहुंचाया है तो। यह प्रूव नहीं हो पाया है कि इन्होंने गैर कानूनी तरीके से अपने को प्रमोट किया है।
राजनीति में मिसफिट होना अभी पूरी तरह प्रूफ नहीं होता है। अगर आप अपने काम और नाम से एक लंबे पॉलिटिकल स्ट्रगल के बाद मिनिस्टर बन गए हैं तो ये मिसफिट नहीं है। बेटे को कानूनी दायरे में रखते हुए प्रोटेक्ट करना हर बाप का फ़र्ज़ है। यह प्रूव नहीं हो सका है कि आपने गैर कानूनी तरीके से Sanjay Dutt को बचाने की कोशिश की, इसलिए यह अदालत सुनील आ, Sunil Dutt को बाइज़्ज़त बरी करती है और उम्मीद करती है कि स्पोर्ट्स को पॉलिटिक्स से अलग करेगी करेंगे और प्रोएक्टिव मिनिस्टर की तरह काम करेंगे।
Thank you, thank you, thank you जज साहब।
Aap Ki Adalat में आज हमने मुकदमा चलाया फिल्म स्टार और पॉलिटिशियन Sunil Dutt पर, इस उम्मीद के साथ कि Sunil Dutt स्पोर्ट्स की हालत सुधारेंगे और अगली बार जब भारतीय टीम ओलंपिक में जाएगी तो ज़्यादा मेडल लेकर लौटेगी। इस विश्वास के साथ आज का प्रोग्राम यहीं समाप्त करते हैं। अगले सप्ताह फिर मिलेंगे Aap Ki Adalat में एक नया मुकदमा लेकर। तब तक के लिए नमस्कार।